माराश में उधर आज बीजेपी और महाविकास अगारी ने अपने अपने चिनावी गोशना पत्र जारी कर दिये इस दौरान अमिश्या ने राहूल गांदी उधो से लेकर कॉंग्रेस पर जम कर प्रहार किया और कहा कि ये बेमेल गड़ बंदन है अमिश्या ने कहा कि उधो में हिम्मत है तो राहूल से जरा सावरकर के लिए दो अच्छे शब्द का अलवाएं उधर माविकास अगारी की तरब से कॉंग्रेस अदेक्ष मरिकार अरजुन खरगे ने भी मूदी सरकार पर प्रहार किये खरगे ने कहा कि हमारे कई वादे कॉपी गे रहे हैं मुदी ने बुलेट्रेन का वादा किया था जो आज तक अधूरा है तो MVA वर्सेस बीजेपी देखे जरा आज जो गोशना पत्र तंकल पत्र जारी किया गया किसके गोशना पत्र में क्या कुछ है किसने क्या वादे कि MVA 25 लाग का मुफ्त स्वाथ भीमा देंगे कहरे ये बीजेपी कहरे एक ट्रिलियन पान सो रुपे में कैसलेंडर MVA कहरे ये बाहिलाओं को वित्तिय साक्षर्ता का प्रश्रिक्षन देंगे ये बीजेपी कह रही है 25 लाग नई नौकरिया देंगे ये बीजेपी कह रही है MVA के रहे डाई लाग खाली पत्र भरेंगे जाती जंगरना कराएंगे ये फोकस है रावल गांदी का खासकर कॉंग्रेस का अब MBA कह रही है बीजेपी कह रही है कि 50 लाख लगपती दिदी बनाएंगे किसानों के लिए योजनल आएंगे 10 लाख नय उद्दमी तैयार करेंगे ये भारती जंथा पाड़ी के संकल पत्र में इसको रखा गया है कांग्रेस के अध्यक्स ने भी कहना पड़ता है कि कॉंग्रेस के लोग जब बादा करें तो सोच समझ कर करें कि वादा पूरा नहीं करते हो और मुझे जवाब देना पड़ता है अमरे सामने हिमाचल का उधान, कोंग्रेस वादों से मुक्री है तिलंगाना का उदान है कॉंग्रेस वादों से मुक्री है करनाटक का उदान है कॉंग्रेस वादों से मुक्री है यह अगाडी के वादों के विश्वस्त नियता पाताल से नीचे गई है और यूती के वादों पर पूरे देश की जनता को भरोसा है भारत की जनता को भी भरोस है अमारी कॉपी करने वाले लोग हमको यह कहते हैं कि यह तो सभी लोग यह दिवालापन निकालने के लिए आज किये हैं तो खुदी वो अपने लोकों को बोल रहे हैं हर जहाँ जहाँ बीजेपी के गवर्मेंट हैं दो चार स्कीम्स वो खुदी बोल रहे हैं अनौन्स कर रहे हैं और यह लोग हमको नाम रखते हैं कि ऐसे चीज़े कर रहे हैं कोई बाती जंता पाटी ने अलग से माराश की जंता के लिए संकल प्रत्रुजारी किया अमिशा की महजुद्गी में तो बड़ी बात यह क्या रही है गोशना प्रत्रुखी अमिशा ने क्या कुछ कहा है अब जरा देखे राहुल सावारकर पर दो अच्छे शब्द बोल स सकते हैं क्या सवाल खड़े किये कॉंग्रस ने हिमाचल थे लंगाना में वादे पूरे नहीं किये अमिशा की जो बड़ी बाते हैं राहुल ने सविदान का अपमान किया है कोई सोच नहीं सकता था कि अनुछे 370 हटेगा CAA सच्चाई बनेगी किसी ने सोचा भी नहीं था भारत दुनिया के तीसरी सबसे बड़ी ताकत बनेगा कि किसी ने सोचा नहीं उद्वो 370 हटाने का विरोध करने वालों के साथ खड़े हैं राहुल सावरकर पर दो अच्छे शब बोल सकते हैं चलिए अब आपको सुनवाते हैं अमिशा ने क्या कुछ कहा है कैसे हमला बोला है जिस समविधान को लहरा कर बाबा साब आमबिड करके संकल्पो की याद दिलाई जब किसी प्रेश के मित्र ने वो समविधान की प्रति को खोल कर देखा तो पूरा कूरा था एक अकसर भी नहीं लिए इससे बड़ा आप्मा तो हमिश्या के मौझूदगी माराश के अंदर मुंबई में और तमाम भारती जन्ता पार्टी के शिश जो टॉप लीडर से उनकी मौझूदगी में संकल्पत्र को जारी किया गया हमिश्या के नेत्रतों में देखे जड़ा और इसमें तमाम जो फोकस है वो महिलाओं पर वरीबों पर, युवाओं पर और बिरोज़कारों पर उनके लिए इस संकल्पत्र में जन्ती गई है और इसी बीच आपको बता दें माराश में स्रीम को लेकर भी अमिश्या का बड़ा बयान सामने आया जिसको लेकर कई बार सवाल पूछा जा चुका है तीनों सयोगी दल मिलकर तैय करेंगे स्रीम कौन होगा अमिश्या ने का अभी शिंदेजी है लेकिन सुनाव के बाद तीनों पार्टियों में जो सैमत ही बनेगी उसके अधार पर होगा अमिश्या को सुने प्यंद्री जी ने बताया कि पहले दस मुद्दे महायूति ने घोशित किये है और तीनों पार्टियों का अलग अलग संकल्पत्र है यूति की सरकार बनने के बाद तीनों पार्टियों के मंत्रियों की एक कमिटी बनेगी जो तीनों पार्टियों के संकल्पत्र को विचार करकर इसकी प्राइटी दाई करेगी और सत्प्रतिसत इंप्लिमेंटेंट से दूए और वहीं माविखास अगारी ने भी आज संकल पत्र चुनावी घोशना पत्र जारी किया और उनके सहयोगी पार्टी यानि कि उसमें देख सकते हैं आप उदर ठाकरे की जगर आप पर लिया गया महायूती को और वहीं अपने गोशना पत्र में युवाओं पर फोकस, महिराओं पर फोकस, रोजगार देने के वादे, 500 रुपे में गैस सिलिंडर, नई उद्योग, निती लाएंगे, ये सब कुछ कहा गया है, तो वादों का पिठारा महाराज की जनता इस की बादाएं है, सब को उन बादाओं को निकाल के फिर आपुर्चुनिटी देना, और उनको उनके स्थर पर याने जाती ये जनगणना करने का हमने फैसला लिया है, और जो 50% सीलिंग है, उसको भी हम हटाएंगे, जैसा कि तमिल नाडु में 50% सीलिंग हटाया है, जो गरीबों को मिलना चाहिए, उसका जैसा ये किया, वही उस आदार बर हम भी ये जाती जनगणना करने के बाद, जिन लोग, जो वंचीत लोग है, जो गरीब से गरीब लोग है, उनको इसका फाइदा होगा, ये काम भी हम कर रहे हैं।